सब्सक्राइब नेक्श्ट ऊंवा और एक्जांबीशु सब्सक्राइब सब्सक्राण 202 होट crop अबिनेशन ओप औब्जेट्स करना पॉसल है इसकेस में अगर आप मल्टीबल औब्जेट्स करोगे देने हिसकेस नॉन स्टेटिक बेरिल का एलोकेश्ट में कितनी बाई था लाह सेंट एकजाम्पल्स में सो भी किया था उन्हें प्रैक्ट करेंग अंगे पिर प्रेक्टिकरी करने मल्टीज क्रियेट करते है मुल्टीज के अंदर फ्लैट्स कैसे होंगे इस फेम्ली सभी फेमिली इसके रिस्पेक्ट में गाडन या पार्किंग की बात का और तो गाडन और पार्किंग की इस टाइब का प्रोचेस होगा प्रोसेस जैसे किसी बिल्डिंग के अंदर फ्लेट की बात करें तो फ्लेट सभी फैमिली के बाद सेपरेट होते हैं लेकिन सभी फैमिली के लिए लिफ्ट की बात करने लिफ्ट सभी फैबरेट होगा सिंगल कोबी से ओलिफ्ट सभी के लिए कॉमन ली से रुधा से मैस इस्टेटिक वेरेल को एक्सेस करने के अप्रोच कितने हैं यूजिंग क्लास्च ने उजिग देफ्रेंस पॉइंटिंग अब्जेक्त और रेपरेंस करना पॉसिल नीदर इन फाल इस पॉसेश को कॉम्प्लीट कर दे है जैसे एक्स की बात करने तो इक सिप्लेश पर क्रेट कराएंगे इंसाइड डेटा एरिया इंसाइड डेटा एरिया इइस अपर पाइट को आप किंसिडर करोगा गए लिग टेटा सिंदिल्ट एरिय न्यक्स्ताइड और करते हैं य का टाइम non-static नॉन-static वेर्व काई करें हो थे हैं always inside heap तो इसके साथ साथ इस प्रोगाम के नंदोर लोकल वेर्व स्वी क्रेट हुआ है जाए ड़ोकल वेर्वल एस फी पर प्रस्पेक्ट में S1, S2 का ऐलोकेशन की स्प्लेस पर होगा always inside stack area this is stack memory stack heap और data area सारे सारे के इसके unlogical partition of RAM और we can say it is a part of 8th segment of data segment और 8th segment of residence memory मैंने इसे concept को detail से हम discuss किया है basic concept of C language और beginning process of C in that case सबसे पहले class class के respect में perform क्या होगा loading जैसे class load होगा तो सबसे पहले initial process में memory allocation के इसके लिए perform रहा local static variable x x का type का है static इसलिए x कहां create होगा inside data area immediately loading के जैस्ट बाद memory allocation पर्फॉंगा to the variable x next one with initial value as one current case में ने कोई complications हो नहीं just access case होगी है next case में complicated programs create करेंगे related to same concept second case उसका y के लिए अभी कोई allocation perform होगा है क्या नहीं y के लिए allocation कब होगा जब class का object create होगा next second process में perform क्या होगा execution of man method process से related इतने भी outputs रहा होगे output device monitor in that case man के respect में जैसे execution control man function के body part में टोगा देन immediately perform करेंगे memory allocation for local variable s1, s2 s1, s2 local variable जैसे लिए create करेंगे inside stack area next one stack area में s1, s2 के लिए allocation कराने बाद new keyword के according कितने steps follow को नहीं नीड होगे इसके समें total 3 steps first step allocating memory space for non-static variable इस class में total non-static variable इस कितने है only one which is y तो जब भी sample class का object create हो memory के से के लिए allocate होगा only for y not for x क्योंगे x ओ already create हो चुका है heap memory में create क्या करेंगे object of point class address something hundred then memory के से के लिए allocate होगा है variable x के लिए variable x के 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 समें address hundred है है इसलिए इसको mark करना है location के जा हं hundred dot x second step के हां returning sorry initializing by default value y के सरी या creation के इसके लिए अधा non-static variable y है ना कि x इसलिए allocation परभूं करा है to the y second case initialization y के के से default value initialize के है 2 इसलिए इस प्लेस पर असान क्या हो जाएगा अधा value as 2 third step returning address of created object इस से related में काफी depth में प्रैक्टिस पर चुका हूँ प्रीवेश एक्जम्पल्स में hundred असान के समें जाए इंसाइड reference variable as one now as one pointing that object और hundred location same as इस परसे का अगें फिर से new keyword के थ्रू अप्जेट के रहा तो next time again same step follow करने नहीं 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 फिर से same step means again first step allocating memory space for non-static variable of sample और sample class के अंदर non-static variable करने फांड हो रहा है only one which is y इसलिए allocation में किसके लिए हुआ y के लिए प्लस इसका मैंने address है जुम किया एजा 200 y क्रेट होगा object के फिर में address 200 इसलिए mark करेंगे 200.y next one second step क्या initialization default will initialize होगा true third step के according return क्या कराएंगे created object का address which is 200 200 copy किसमोगा reference variable as to then same as similar area में s2 किसको point करेंगे 200 location को और s1 किसको point करा है 100 location आप चाहँ दो उसको mark कर सकते जैसे नॉर्मली जहाँ भी 100 मैंने address replace कराया था 100 के लिए सब्सक्राइब लॉजिकल यूजिकल क्या करेंगे s1 तो y को access करने का अधर भी क्या हो सकता है s1.y same as इस case में है y की case में 200 के 200 के place पर क्यारे place कर सकते है 200 किस variable इंस्टोर है s2 में दुस लोग इस लोग इस लोग नेम एक और नेम असाइंट कर सकते हो जा s2.y clear similarly अगर static variable के respect मात करना first ने static variable directly भी access हो सकता है और other way कहा है इसको access करने के using class name जैसे class करने हम क्या sample इस place को आप logically consider कर सकते हो जा sample.x same है इस class के two reference state के s1 और s2 same location को consider कर सकते हो जा s1.x और s2.x means finally अगर जब किसी object के two reference हो दें दो इस object को access काने के approach कितने हो दें आपको आस two three reference हो ले कि इसमें three जैसे इस hundred object के किसमें single reference पांड़ा s1 तो सलिए इस y को access करने का only यह की अप्रोच यूजिंग s1 same as second object के किसमें इस object का reference कितने क्रेट हो इसके लिए only one s2 इस object के data number y को access करने के approach कितने only one using s2 लेकिन अगर x के regarding बात करें x एक्स अपने हमें क्या आ इस ट्रैटिक वेडिव सभी object के लिए share होगा इस object के लिए share होगा इस object के लिए share होगा इस object के लिए share होगा से एक्स के total कितने copy create वे इस पासिन उन कॉपी और x को access करने के बिएक रहेकिन वे कि एक्सिस कर सकते हैं, class name के थूरू भी एक्सिस करना पॉस लेगिन फाइनली, physically x के रिस्पेक्ट पर लोकेशन कितने allocations ऐक्सित हुए, only one. Then, fifth case में perform किया है, system.out.println value of x, question है कि यहाँ x non-static variable इस क्लास में सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि मिलीज इसले क्लास पार GUY त ती या है क्वाइट किस प्लीज के लिए मैसेज ऐस 1 गल्स के लिए स्येंद्विड जो नियाहिएएट सब्सक्राइब और आप replace करा हुए, S1 में store क्या 100, या type check करने की ज़र नहीं है, location की basis पर access करें, इसे Y किस location से आएगा from 100 location, और 100 location में Y का value क्या 2, next time क्या अपने टो का 2, 7th case, S2.X, आगेन S2 के respect में S2 का type consider कर हुए, और S2 का type भी कहा है, sample, इसलिए S case में भी X का declaration और definition का साच होगा, sample class में, sample class लेवल, class लेवल के अदर X का value कहा है, आगेन 1, फिर से क्या display जाएगा, 1, लेकिन S2.Y के case में क्या हैगा, S2 के place पर क्या हैगा, 100, 100.Y, sorry, S2 में 200 है, 200.Y, 200.Y location में cache 2 होगा है, 2, अगेन क्या हैगा, 2, clear, आगेने value chain नहीं के ते, इसलिए S, Y सेपरेट copy थे, जबकि X कैसा single copy, next case में same example से लेटेड, other point discuss करें ही,